अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में हमें Quantum Mechanical Tunneling से कभी वास्ता नहीं पड़ता। अलबत्ता इलेक्ट्रॉन्स के लिए ये एक हकीकत है। इस लेक्चर में सबसे पहले हम ये जानेंगे Quantum Tunneling है क्या। यहां मैं अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का इस्तेमाल करूंगा, लेकिन इसकी अफादियत महदूद है। इससे हम सिर्फ चंद मोटी मोटी बातें ही समझ सकते हैं। इसके बाद हम Probability Current हासिल करेंगे। हर हरकत करने वाले इलेक्ट्रॉन के साथ एक Probability Current मुंसलिक है। हम ये देखेंगे कि अगर उस इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन हमने मालूम कर लिया है तो उससे फिर ये करंट कैसे हासिल किया जाता है। फिर अगर किसी हरकत करने वाले इलेक्ट्रॉन के सामने कोई रुकावट खड़ी की जाए तो हम ये देखेंगे कि बाज़ दफ़ा ये उस रुकावट को पार कर सकता है, गो कि इसके पास इतनी एनर्जी नहीं है। ऐसी सूरत में हम कहते हैं कि इस इलेक्ट्रॉन ने टनल किया है। इस इलेक्ट्रॉन के सामने हम मुख्तलिफ रुकावटें रखेंगे और ये देखेंगे कि श्रोडिंगर इक्वेशन को इन हालात में कैसे हल किया जाता है। जब हम Quantum Tunneling के बारे में इतना कुछ सीख लेंगे तो फिर हम इसका इतलाक करेंगे अल्फा पार्टिकल डीके के ऊपर। यह देखा गया है कि बाज़ ऐसे एटम के मरकज हैं जिनमें से अल्फा पार्टिकल्स खारिज होते हैं। इनके निकलने के इम्कानात और उनकी रफ्तार का बहुत पहले तयन किया गया था। इसका हम मुआयना लेंगे। आजकल के ज़माने में टनलिंग को खूब इस्तेमाल किया गया है Scanning Tunneling Microscope में। इस खुर्दबीन की मदद से हम अलहदा अलहदा एटम्स को भी देख सकते हैं। तो चलिए हम अपनी बात यहां से शुरू करते हैं। एक गेंद है, इस गेंद को अगर लुढ़काया जाए इस टीले पर, और इस टीले पर कोई रगड़ नहीं है, तो ये गेंद ऊपर जाएगा एक हद तक और फिर लौटेगा और उसी रफ्तार पे लौटेगा जिस पर आपने ऊपर फेंका था।
अगर आप ज्यादा रफ्तार से इसको फेंकते हैं, मतलब ये कि अगर आप इसको काफी एनर्जी देते हैं, तो ये इस टीले को पार करके दूसरी तरफ निकल सकता है, लेकिन इसको ऊपर से गुजरकर यूं आना होगा। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि अगर आपने इसको कम एनर्जी दी हो, इतनी कि ये ऊपर भी ना पहुंच सके, तो फिर ये हमेशा वापस आएगा, दूसरी तरफ निकल नहीं सकेगा। तो क्लासिकल मैकेनिक्स में यूं ही होता है, मगर Quantum Mechanics में एक और बड़ी दिलचस्प चीज हमारे सामने आती है। गो के इस गेंद में इतनी तवानाई नहीं है, मतलब ये कि आपने इसको इतनी एनर्जी नहीं दी कि ये ऊपर जा सके, लेकिन ये फिर भी यहां से निकलकर दूसरी तरफ पहुंच सकता है। यूं लगता है जैसा कि इस जर्रे ने अपने लिए कोई सुरंग बना लिया है। इसे Quantum Tunneling कहते हैं। ऐसा क्यों होता है? आखिर क्या वजह है कि ये गेंद दूसरी तरफ पहुंच गया, गो कि आपने इसको इतनी एनर्जी नहीं दी कि ये ऊपर यहां तक पहुंच सकता? इसकी तौजी हम हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल में तलाश कर सकते हैं। हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का कहना है कि एक मुख्तसर वक्त डेल्टा टी के लिए एनर्जी की खिलाफ वर्जी हो सकती है और delta E delta T H bar बटा टू से बड़ा होगा। एच बार यहां प्लैंक्स कांस्टेंट है। तो इसका मतलब यह बना कि एक मुख्तसर वक्त डेल्टा टी के लिए ये गेंद इतनी एनर्जी हासिल कर सकता है कि कुछ इम्कान बनता है कि ये दूसरी तरफ निकल सके। मगर इसका कितना इम्कान है वो आप यहां से नहीं पता कर सकते, बस ये जान सकते हैं कि ऐसा मुमकिन हो सकता है। एक और मिसाल लीजिए, ये गोली है जो इस प्याले के अंदर आगे पीछे यूं लुढ़कती रहती है। अब हमने तो हमेशा ये देखा है कि अगर यहां ये इस ऊंचाई पे पहुंचती है तो जब ये वापस दूसरी तरफ लुढ़केगी तो ये इधर आएगी और फिर वापस इधर। लेकिन Quantum Mechanics में ये इम्कान बनता है कि ये इस रुकावट को पार करके, इस प्याली को सर करके दूसरी तरफ से ये नीचे आ सके। इसकी वजह भी यही है कि एक मुख्तसर वक्त के लिए ये इतनी एनर्जी हासिल कर सकती है कि ये इस रुकावट को पार करके इधर पहुंचे। मगर इसका इम्कान कितना है ये हम हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से नहीं जान सकते, बस इतना जान सकते हैं कि ऐसा हो सकता है। अब यही बात मैं एक ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में कहूँगा। फ़र्ज़ कीजिए कि ये कोई गोली है या गेंद है, तो ये किसी पोटेंशियल के अंदर मौजूद है। यहाँ पर पोटेंशियल कम है, यहाँ पर ज़्यादा है, और ये एक स्मूथ अंदाज में एक तसलसल के साथ सिफर से लेकर यहाँ तक पहुँचता है। अगर मैं इसको लुढ़काऊं तो ये गोली ऊपर जाकर फिर वापस आ जाएगी। यहां पर जो पोटेंशियल आपके सामने है, इसके लिए श्रोडिंगर इक्वेशन हल करना इतना आसान नहीं होगा, लिहाजा हम एक ज्यादा सादा पोटेंशियल लेंगे। ये पोटेंशियल ऐसा है जो बिल्कुल सिफर है यहां पे, और यहां पर पहुंचकर ये एक मुस्तकिल कीमत रखता है। जब इस गोली को इस तरफ फेंका जाएगा तो ये लौट कर वापस आएगी, क्योंकि जब ये इस पोटेंशियल से टकराती है तो इसके ऊपर एक कुव्वत अमल करती है जो इस सिमत है। अगर एक ज़र्रा या एक से ज़्यादा ज़र्रे किसी सिमत हरकत कर रहे हों तो उनसे मुंसलिक एक Probability Current होता है। इस करंट की मिकदार ज़्यादा होगी अगर ज़्यादा ज़र्रे हों, और इसकी मिकदार ज़्यादा होगी अगर इनकी रफ्तार ज़्यादा हो। तो चलिए हम Probability Current कैलकुलेट करते हैं एक आज़ाद ज़र्रे के लिए। ये आज़ाद ज़र्रा एक जहत में हरकत करता है और अब हम इसके लिए श्रोडिंगर इक्वेशन हल करेंगे। श्रोडिंगर इक्वेशन एच साई बराबर ई साई है, और यहाँ हैमिल्टोनियन में सिर्फ हरकी तवानाई आती है, पी का मुरब्बा बटा दो एम, और पी की जगह पर आप एच बटा I D by D x जब लगाएंगे तो यहाँ पर ये ऑपरेटर बनता है जो साई के ऊपर अमल करके दोबारा साई देता है। इसका हल तो आपके सामने है, बहुत आसानी से आप ये चेक कर सकते हैं, इसलिए कि जब e to the i k x, या बाज़ दफ़ा मैं इसको e to the iota k x कहता हूँ, इस पर जब ये ऑपरेटर अमल करेगा तो उसके नतीजे में h bar squared k squared बटा दो एम आएगा। जो मनफी अलामत यहाँ थी उसे आयोटा के मुरब्बे ने ख़त्म कर दिया। अब आप ये नोट करें कि यहाँ पर e to the iota k x है, यहाँ पर भी e to the iota k x है। इसको हम काट सकते हैं, चुनाचे e h bar squared k squared बटा दो एम है। तो अगर किसी ज़र्रे की एनर्जी ई हो तो उसका के उसके हिसाब से तय होता है। लेकिन ये देखें कि अगर हमने e to the मनफी आयोटा के एक्स लिया होता तो इसको दो दफ़ा डिफरेंशिएट करने से वही चीज़ मिलेगी, और यहाँ पर भी हम इसको और इसको काट सकते हैं। चुनाचे वेव फंक्शन ये हो या वेव फंक्शन ये हो, दोनों सूरतों में एनर्जी बराबर है। एक और बात जहन में रखें, अगर हमने इसके सामने यहाँ पर कोई मुस्तकिल अदद रखा हो ए या बी, तो ये साई भी इस इक्वेशन को हल करेगा, इसलिए कि दोनों तरफ से वो कांस्टेंट कट जाएगा। चुनाचे जो जनरल सॉल्यूशन बनता है इस इक्वेशन का, वो a e to the i k x जमा b e to the मनफी आई के एक्स बनता है। ये और ये एक दूसरे से मुख्तलिफ सॉल्यूशंस हैं। डिफरेंशियल इक्वेशन जो सेकेंड ऑर्डर का हो उसके दो आज़ाद इंडिपेंडेंट सॉल्यूशंस होते हैं, चुनाचे इन दोनों को जमा करने से जनरल सॉल्यूशन बनता है। आप ये जानते हैं कि e to the i k x momentum operator का आइगन फंक्शन है, जिसका मतलब ये कि मोमेंटम ऑपरेटर जब इसके ऊपर अमल करता है तो उससे वही वेव फंक्शन वापस मिलता है, वही फंक्शन मिलता है, और उसके आगे जो अदद है, जो कांस्टेंट है, वो आइगन वैल्यू कहलाता है। तो यहाँ मोमेंटम ऑपरेटर का आइगन वैल्यू एच बार के है। इसी तरह अगर आपने यहाँ पर मनफी आयोटा के एक्स लगाया होता तो यहाँ पर भी मनफी होता और इधर आइगन वैल्यू के सामने मनफी अलामत होती। आगे चलने से पहले आपसे एक सवाल, अगर साई को ये जनरल सॉल्यूशन लिया जाए तो क्या ये मोमेंटम ऑपरेटर का आइगन फंक्शन है? ये जानने के लिए पी इसके ऊपर अमल करवाएं, क्या साई आपको दोबारा मिलता है? यही सवाल हैमिल्टोनियन के बारे में। हैमिल्टोनियन इस एच के ऊपर लगाएं, क्या आपको वही साई मिलता है?
अब जो बात यहां पर लिखी हुई वो मैं यहां पे दोहराता हूं। P जब e to the I k x पर अमल करता है तो उससे मुस्बत h बार k मिलता है, जबकि e to the मनफी आई के एक्स पर मनफी h बार k मिलता है। गोया कि एक सूरत में मोमेंटम इस सिमत है और दूसरी सूरत में मोमेंटम इस सिमत है। अगर मोमेंटम इतना हो तो वेलोसिटी आप मालूम करते हैं मास से तकसीम करके। तो पहले वेव फंक्शन में वेलोसिटी मुस्बत है, दूसरे में वेलोसिटी मनफी है। अब हम इस पर आते हैं कि ऐसे वेव फंक्शन को कैसे समझा जाए। इसके दो हिस्से हैं, एक जिसमें मोमेंटम इस सिमत है और दूसरा जिसमें मोमेंटम इस तरफ है। वेव फंक्शन के इस हिस्से से ये Probability Current जे वाबस्ता है। आपको याद है कि अगर कोई सा भी वेव फंक्शन हो, इसके आगे जो कांस्टेंट है उसके मैग्नीट्यूड का मुरब्बा प्रोबेबिलिटी बनता है। चुनाचे जो करंट बनता है और जो इस हिस्से से मुंसलिक है वो ये है, जबकि इस हिस्से से मुंसलिक ये करंट है। तो इस तरह से हम एक ज़र्रे या बहुत से ज़र्रों का Probability Current मालूम करते हैं। अब हम श्रोडिंगर इक्वेशन हल करेंगे एक स्टेप पोटेंशियल के लिए। स्टेप पोटेंशियल से मुराद ये कि पोटेंशियल यहां पर सिफर है, मुस्तकिल कीमत रखता है और अचानक ये बढ़ जाता है इस तरफ और अब इसकी कीमत V0 है। अगर इस तरफ से ज़र्रे इस पोटेंशियल की तरफ फेंके गए तो इनमें से कुछ टकरा कर वापस चले जाएंगे और कुछ ऊपर से गुजर जाएंगे, बशर्ते के इसकी एनर्जी काफी हो। क्लासिकली तो ऐसे ही होता। अब चलिए हम श्रोडिंगर इक्वेशन हल करके देखते हैं। वैसे तो हम ये हल कर ही चुके हैं। ये श्रोडिंगर इक्वेशन है। यहां L से मुराद लेफ्ट, तो जो वेव फंक्शन बाएं की तरफ होगा उसे हमने साई एल कहा है। हल तो हमने कर ही लिया है। इसका जनरल सॉल्यूशन दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक हिस्सा जो इस तरफ जाने वाले ज़र्रों का है और दूसरा हिस्सा जो पलटकर वापस आने वाले ज़र्रों का है। दोनों की एनर्जी बराबर है h bar square k square बटा दो एम।
अब चलिए हम श्रोडिंगर इक्वेशन लिखते हैं दाएं की तरफ। अब दाएं की तरफ पोटेंशियल है और जब हम हरकी तवानाई में, काइनेटिक एनर्जी में पोटेंशियल एनर्जी का इजाफा करते हैं तो इधर एक मुस्तकिल कीमत आती है we zero. और अब श्रोडिंगर इक्वेशन एच साई बराबर ई साई है और ये ई वही होगा जो ये है। ये इक्वेशन तो हमने पहले हल कर ली है, बस सिर्फ ये करना है कि इस we zero को इस तरफ ले जाना है और अब E मनफी we zero बराबर होगा h bar squared kappa squared बटा दो एम। यहां पर साई दाएं की तरफ लिखा गया है और इसके दो हिस्से बनते हैं, ई ताकत आयोटा कापा एक्स और यहां पर ई ताकत मनफी आयोटा कापा एक्स। अब ये हिस्सा दरअसल ऐसे ज़र्रों का है जो इस सिमत जा रहे हैं। मैं फिर से ये बात दोहराऊंगा, यहां से ज़र्रे इस तरफ फेंके गए हैं, कुछ टकरा कर वापस जाते हैं और कुछ इस तरफ निकल जाते हैं। इन्फिनिटी से आने वाले कोई ज़र्रे नहीं है, ये टर्म मौजूद नहीं है, इसको हम सिफर कर सकते हैं। तो मुख्तसर ये कि हमने वेव फंक्शन के दो हिस्सों की शनाख्त की है। एक हिस्सा ये है जो आने वाले ज़र्रों का है और दूसरा हिस्सा उन ज़र्रों का जो टकराकर वापस जाते हैं। दोनों की एनर्जीज बराबर हैं। जो ज़र्रे इस तरफ निकल गए उनकी एनर्जी we zero जमा h bar square kappa square बटा दो एम है। और याद रहे कि ये ई है जो हमारे कंट्रोल में है। इससे फिर हम ये तय करते हैं कि कापा स्क्वायर्ड की क्या कीमत होगी। फिलहाल ये समझ लीजिए कि हमने एनर्जी ई को we zero से ज्यादा रखा हुआ है, यानी कि कापा स्क्वायर्ड खुद एक मुस्बत कीमत रखता है और इसीलिए कापा रियल होगा। चुनाचे जो वेव फंक्शन यहां पर है C e to the i kappa x, ये एक प्लेन वेव है जिसकी सिमत ये है। लिहाजा अब हमारे सामने साई लेफ्ट ये है, साई राइट ये है, और अब हमें दो ज़रूरी शराइत इनके ऊपर लगानी होंगी।
अव्वल ये कि वेव फंक्शन यहां पर x इक्वल्स ज़ीरो पर कंटिन्यूअस है, कि वेव फंक्शन में तसलसुल है। गोया के जो लेफ्ट वेव फंक्शन है और राइट वेव फंक्शन है, दोनों को ज़ीरो पर बराबर होना चाहिए। अगर ये ऐसा ना होता, यानी कि अगर साई डिसकंटिन्यूअस होता, तो फिर इसका डेरिवेटिव ना होता, या आप कह सकते हैं इन्फिनिट होता, और इससे फिर हम सेकंड डेरिवेटिव भी ना बना सकते। चलिए इस पर हम अमल करते हैं। तो यहां आप x को सिफर करें तो ये बन जाएगा a जमा b, और ये c के बराबर होना चाहिए, क्योंकि जब x को यहां पर सिफर किया जाएगा तो साई राइट c होगा। चुनाचे a जमा b बराबर c के है। दूसरी शर्त यह है कि वेव फंक्शन का डेरिवेटिव इस जगह पर कंटिन्यूअस होना चाहिए। अगर ये ना होता तो फिर सेकंड डेरिवेटिव इस जगह पर वजूद ही ना रखता, या आप कह सकते हैं कि इन्फिनिट हो जाता, और इस तरह से श्रोडिंगर इक्वेशन का लेफ्ट साइड और राइट साइड बराबर ना हो सकते। चुनाचे ये शर्त हमें लगानी पड़ी। तो अगर हम साई लेफ्ट के इस हिस्से को डिफरेंशिएट करें तो इससे हमें मिलेगा a i k e to the i k x, x को सिफर करने से सिर्फ ए आई के रहेगा, और यहां पर मनफी बी आई के होगा। चुनाचे जब हम डिफरेंशिएट करके x को सिफर करेंगे और इसी तरह इसको डिफरेंशिएट करके और x को सिफर करेंगे तो यहां से ये दूसरी इक्वेशन निकलेगी के ए मनफी के बी बराबर कापा सी। अब इन इक्वेशंस को आप यूं समझें कि दरअसल ए तो हम खुद ही तय करते हैं, जितने ज़र्रे इस तरफ भेजे जाएंगे ए उसी हिसाब से ज़्यादा होगा। चुनाचे यहां पर सिर्फ बी और सी हमें पता करने हैं और दो इक्वेशंस हैं। इनको हल करना तो आसान काम है, बस इसको आप के से ज़रब दें, फिर दोनों को जमा करें और फिर तफरीक करें, तो b बटा a बनता है k मनफी कापा बटा k जमा कापा।
और सी बटा ए ये बना दो के बटा के जमा कापा। और ये देख लीजिए कि ई एक तरफ तो ये है और दूसरी तरफ ये है, चुनाचे h bar squared k squared बटा दो एम इसके बराबर हुआ। तो ये यहां पर आ गया, यहां से कापा स्क्वेयर्ड की कीमत निकली। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, कापा स्क्वेयर्ड खुद मुस्बत कीमत रखता है, इसलिए कि ई वी ज़ीरो से बड़ा है। तो हम बी बटा ए और सी बटा ए जान चुके हैं, और ये बात मैं फिर दोहराऊंगा कि कापा स्क्वेयर्ड मुस्बत है, ई वी ज़ीरो से बड़ा है। यहां से कापा के के हवाले से ये बनता है, और ये ई, जैसा कि मैं बार बार कह चुका हूं, वो एनर्जी है जिससे हम ज़र्रों को इस तरफ रवाना करते हैं। तो अब के और कापा डालिए, बी बटा ए ये बना और सी बटा ए ये। अब ये नोट करें कि अगर हम ई को बहुत बढ़ा दें तो ये सिफर हो जाएगा और बी बटा ए एक मनफी एक जमा एक जमा एक हो जाएगा, यानी कि बी बटा ए सिफर की तरफ चला जाएगा जैसे जैसे ई बढ़ता जा रहा है। यानी कि जितने ज़र्रे यहां से इस तरफ फेंके जाएंगे बहुत कम लौटेंगे। और दूसरी तरफ जैसे जैसे ई बढ़ेगा तो ये सिफर होगा और सी बटा ए दो बटा दो होगा, यानी कि सी ए के बराबर होगा, जिसके माने ये है कि जितने ज़र्रे यहां पर फेंके गए थे अक्सर और बेशतर वो दूसरी तरफ निकलने में कामयाब हुए, सिर्फ चंद एक हैं जो वापस चले जाएंगे। ये सवाल आपको हल करना है, आसान भी है और इससे आप ये भी सीखेंगे कि करंट कभी ज़ाया नहीं होता, इसकी कुल मिकदार हमेशा कायम रहती है। तो जैसा कि आप देख चुके हैं, एच बार के बटा एम ये आने वाले ज़र्रों की वेलोसिटी है, उनकी रफ्तार है जो कि सीधे हाथ की तरफ बढ़ रहे हैं। फिर कुछ करंट है जो इस तरफ निकल जाता है और वो करंट ये है, और कुछ करंट वापस चला जाता है। तो जितना करंट आता है उतना ही बाहर निकल जाता है, इस तरफ या इस तरफ। अब आपको यह साबित करना है कि आने वाला करंट और जाने वाला करंट दोनों की मिकदारें बराबर हैं।
अब हम उसी स्टेप पोटेंशियल के लिए मुख्तलिफ एनर्जीज के पार्टिकल्स रवाना करेंगे और ये देखेंगे कि वेव फंक्शन में क्या तब्दीली आती है। तो ये वही पोटेंशियल है जो अब हमने हल किया था। ये हरी लाइन एनर्जी दिखाती है। मैं इस एनर्जी को तब्दील करूंगा और ये वेव फंक्शन का रियल पार्ट है। इमेजिनरी पार्ट भी इसी तरह से देखा जा सकता है, लेकिन ये देखिए कि वेव फंक्शन जो लेफ्ट की तरफ है और जो राइट की तरफ है, इस जगह पर ये कंटिन्यूअस है, ये टूटा हुआ नहीं है, इसमें तसलसल है और इसके डेरिवेटिव में भी तसलसल है इस नुक्ते के ऊपर। सीधे हाथ की तरफ जो वेवलेंथ है वो टू पाई बटा कापा है। जैसे जैसे एनर्जी घटती जाती है, और ये देखें कि ये हरी लाइन जो कि एनर्जी की लाइन है नीचे आ रही है और V0 तक पहुंच रही है। V0 और E जब बराबर होंगे तो खैर कापा सिफर हो जाएगा, वेवलेंथ उसकी इन्फिनिट हो जाएगी। याद रहे कि यहां पर E V0 से बड़ा है, तो जब E V0 से छोटा होगा फिर क्या होगा? उस सूरत में ये जर्रा जब पोटेंशियल बैरियर तक पहुंचेगा तो इसे टकरा कर वापस चला जाएगा, ये कभी इसे पार नहीं कर सकेगा और थोड़ी दूर भी इस तरफ नहीं निकल सकेगा। ये तो क्लासिकल मैकेनिक्स का कहना है, लेकिन जब हम श्रोडिंगर इक्वेशन हल करते हैं तो हमें पता है कि इससे एक मुख्तलिफ जवाब मिलेगा। तो चलिए इस तरफ तो आने वाली लहर है e to the I k x, और ये लौटने वाली लहर है मनफी आयोटा के एक्स। आगे चलने से पहले मैं आपकी थोड़ी सी याद दहानी कराना चाहता हूं। यहां पर ये डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसको देखें और इसको देखें, दोनों में फर्क सिर्फ ये है कि यहां पर मुस्बत अलामत है जबकि यहां पर मनफी अलामत है, लेकिन इसकी वजह से सॉल्यूशंस में बड़ा फर्क आएगा। ये देखें कि अगर ई ताकत के एक्स को या ई ताकत मनफी के एक्स को दो बार डिफरेंशिएट किया जाए तो साई, यानी कि अगर साई को इसमें डाला जाए तो इस तरफ भी के स्क्वायर्ड साई आएगा और इस तरफ भी।
मनफी अलामत से यहां कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर मैं इस इक्वेशन को हल करूं तो यहां पर मुझे ई ताकत आयोटा के एक्स लगाना होगा या फिर मनफी आयोटा के एक्स। अब इन दोनों में, मेरा मतलब ये कि इनमें और इनमें बहुत बड़ा फर्क है। ई ताकत के एक्स तो एक्सपोनेंशियल है, ये बढ़ता जाता है, जबकि ये मनफी एक्सपोनेंशियल है, यानी कि ये घटता जाता है और बिल आखिर ये सिफर हो जाता है। इसके बरक्स ई ताकत आयोटा के एक्स या मनफी आयोटा के एक्स ये ऑसिलेटिंग फंक्शंस हैं। अगर इसका रियल पार्ट लिया जाए तो कोसाइन के एक्स है और इमेजिनरी पार्ट साइन के एक्स है, यानी कि ये ऑसिलेटिंग फंक्शंस हैं। तो चलिए अब हम Physics पे लौटते हैं। जब E V zero से छोटा होगा, यहां पर एक डिकेइंग एक्सपोनेंशियल आएगा, मतलब ये कि जो कीमत यहां है उससे ये घटता हुआ ऐसे कम होता चला जाएगा।
यहां पर हम ये देखते हैं कि वेव फंक्शन अब एक्सपोनेंशियली डिके करता है। जैसे जैसे हम दूर होते जाते हैं x इक्वल ज़ीरो से, तो वेव फंक्शन घटता चला जाता है। यहां पर E v0 से थोड़ा ही कम है, लेकिन चलिए ये फासला मैं अब बढ़ाता हूं, यानी कि E को और नीचे लेकर आता हूं, और आप देख सकते हैं कि वेव फंक्शन बहुत तेजी से अब घट रहा है। तो कुछ ही फासले के बाद ये वेव फंक्शन बहुत ही छोटा हो जाता है। अब इसके माने ये हुए कि यहां पर तो ज़र्रे हैं, कुछ जो इस तरफ आ रहे हैं और कुछ जो टकरा कर वापस जा रहे हैं, लेकिन इस तरफ आपको ज़र्रे सिर्फ एक बहुत ही कम फासले तक मिलेंगे। क्लासिकल मैकेनिक्स का कहना है कि ये सारे ज़र्रे वापस हो जाते हैं, सारे के सारे इस तरफ हैं, इस तरफ कोई नहीं है। अलबत्ता Quantum Mechanics से हमने ये देख लिया कि कुछ पेनिट्रेशन होती है। इस लंबी तमहीद के बाद हम असल Quantum Tunneling की तरफ आते हैं। तो फर्ज कीजिए कि इस तरफ से ज़र्रे इस पोटेंशियल बैरियर पर जाकर लगते हैं। अब आने वाले ज़र्रों की एनर्जी V0 से कम होगी। गोया कि अगर क्लासिकल मैकेनिक्स के हवाले से देखा जाए तो कोई इम्कान नहीं बनता कि एक ज़र्रा जो यूं पहुंचता है इसको पार करके दूसरी तरफ से निकल सके। लेकिन अब हम श्रोडिंगर इक्वेशन के हवाले से देखेंगे कि क्या होता है। श्रोडिंगर इक्वेशन
इस तरफ यानी कि लेफ्ट पर ये है, और जैसा कि हम देख चुके हैं इसका हल ये है, a e to the i k x जमा b e to the minus i k x। गोया कि ये लहर इस तरफ जा रही है और ये लौट कर मुखालिफ सिमत जा रही है, इसकी एनर्जी इतनी है। और अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो वहां भी श्रोडिंगर इक्वेशन वही है। हाँ, यहां पर साई राइट होना चाहिए, यहां पर भी साई राइट होना चाहिए, जबकि इधर लेफ्ट है और लेफ्ट है, मगर बात वाज़ेह है। तो यहां से जो लहर बाहर की तरफ निकलेगी वो e to the i k x होगी, इसकी सिमत इस तरफ है। बीच में श्रोडिंगर इक्वेशन में हमें पोटेंशियल शामिल करना होगा जिसकी ऊंचाई v0 है। गोया के बीच में इन दोनों के दरमियान यानी कि P और Q के दरमियान श्रोडिंगर इक्वेशन ये होगी। अब इसको जब हम हल करते हैं तो एक्सपोनेंशियल आते हैं, ई ताकत मुस्बत कापा एक्स और ई ताकत मनफी कापा एक्स। अब आप ये सवाल कर सकते हैं कि ये ई कापा एक्स को ख़त्म क्यों नहीं किया गया है, एफ को सिफर क्यों नहीं कर दिया गया है, या जी को क्यों नहीं सिफर कर दिया गया है। यहां पर ये दोनों टर्में होंगी, इसलिए कि ये श्रोडिंगर इक्वेशन सिर्फ यहां से लेकर यहां तक की है और ये इन्फिनिटी नहीं है। गोया के वेव फंक्शन इधर और इधर महदूद है, चुनाचे हमें ये दोनों रखने होंगे। अब यहां एनर्जी में V0 का इजाफा है, तो अब बाएं की तरफ, बीच में और दाएं की तरफ तीनों इलाकों में हमारे पास श्रोडिंगर इक्वेशन के सॉल्यूशंस हैं। आगे क्या किया जाए, इसका तरीक़ाकार ये होगा। हम इस जगह पर वेव फंक्शन लेफ्ट और वेव फंक्शन जो बीच में है, एम मिडल के लिए है, तो लेफ्ट वेव फंक्शन और मिडल वेव फंक्शन इस नुक्ते के ऊपर बराबर होंगे और इसी जगह के ऊपर इनके डेरिवेटिव्स भी, फर्स्ट डेरिवेटिव्स भी बराबर होंगे। तो इससे हमें दो इक्वेशनें मिलेंगी। फिर हम यही चीज यहां पर करेंगे, जो वेव फंक्शन इस तरफ है और जो वेव फंक्शन इस तरफ है, इन दोनों को बराबर होना है। चुनाचे ये वेव फंक्शन की कंटिन्यूटी है और फिर ये डेरिवेटिव्स की कंटिन्यूटी। लिहाजा हमारे पास इस वक्त चार इक्वेशन हैं। ये देखें कि ए तो हमारे कंट्रोल में है, हम ये तय करते हैं कि ए की कीमत क्या होगी।
बी, एफ, जी और सी, ये चार ऐसे कांस्टेंट्स हैं जिन्हें हमें मालूम करना है। मगर अब काम तो हो गया, चार इक्वेशन हैं, चार अननोन हैं। अब चूंकि हमारे पास वक्त महदूद है इसलिए मैं आपको सिर्फ सॉल्यूशन दिखाता हूं। ये आप बआसानी उन इक्वेशन से हासिल कर सकते हैं। टी जिसे ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट कहते हैं, जो सी बटा ए का मुरब्बा है, यहां पर सी बाहर निकलने वाली मौज का एम्पलीट्यूड है। और अगर आपने वो चार इक्वेशंस हल कर दी, जो कि मुश्किल काम बिल्कुल नहीं है, तो उससे फिर टी की ये कीमत निकल आती है। यहाँ पर कापा मैं फिर से एक बार लिख लेता हूँ, कापा जो कि वी ज़ीरो मनफी ई है, और याद रहे कि ई वी ज़ीरो से छोटा है, इसीलिए कापा का मुरब्बा मुस्बत होगा। इस सॉल्यूशन को बेहतर समझने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले ये फ़र्ज़ कर लें कि ई बहुत छोटा है। अगर ई बहुत छोटा है तो उसका मतलब ये कि ये टर्म इन्फिनिट हो गई, जिसके माने ये कि ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट टी एक बटा इन्फिनिटी यानी कि सिफर हो गया। और ये बहुत माकूल बात है, इसलिए कि अगर बहुत कम एनर्जी के ज़र्रे इस तरह फेंके गए तो बहुत कम इम्कान है कि ये इस बैरियर को सर कर सकेंगे। अब ये फ़र्ज़ करें कि L बहुत छोटा है। अगर L बहुत छोटा है तो हाइपरबोलिक साइन के L के बराबर होगा। Hyperbolic sine of x is equal to x। चुनाचे यहां पर कापा स्क्वायर्ड एल स्क्वायर्ड आएगा। और ये भी एक बहुत ही माकूल चीज़ है, इसलिए कि अगर आप L को सिफर कर देते हैं तो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट एक बटा एक हो जाएगा, यानी कि एक है, जिसके माने ये हुए कि जो ज़र्रे यहां से आएंगे वो सारे के सारे इसके पार निकल सकेंगे। ये फार्मूला दुरुस्त सिर्फ उस सूरत में है कि अगर कापा एल बहुत छोटा हो। दूसरी तरफ अगर एल बड़ा हो तो फिर hyperbolic sine kappa L exponential K L के बराबर हो जाता है, जो कि बहुत बड़ा है, इन्फिनिटी की तरफ जाता है। चुनाचे एल बड़ा होने की सूरत में ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट बहुत छोटा होता है और उसकी मिकदार ये है। यहां आप देख सकते हैं कि ये एक्सपोनेंशियली घटता है जैसे जैसे एल बढ़ता है।
Tunneling का इतलाक अब हम अल्फा पार्टिकल्स के ऊपर करेंगे। अल्फा पार्टिकल्स में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं और वो किसी Nucleus के अंदर बंद होते हैं। तकरीबन नब्बे साल पहले ये जान लिया गया था कि अल्फा पार्टिकल्स दरअसल किसी Nucleus से टनलिंग के जरिए से निकलते हैं। तो चलिए इसको बेहतर समझते हैं। इस अल्फा पार्टिकल को एक जर्रा आप समझें, गो के इसके अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है। जब ये अल्फा पार्टिकल किसी Nucleus के अंदर होता है तो उसे अंदर की तरफ खींचा जाता है और ये फासला, मेरा मतलब ये कि यहां से लेकर यहां तक का बहुत ही कम है, चंद फर्मीज के बराबर है। एक फर्मी दस ताकत मनफी तेरह सेंटीमीटर है। लिहाजा यहां से यहां का फासला बहुत छोटा है, न्यूक्लियर फोर्स का रेंज है। लेकिन अगर ये अल्फा पार्टिकल किसी तरह से बाहर निकल सके तो फिर इसको धक्का मिलता है दूसरे प्रोटॉन्स के चार्ज की वजह से। अल्फा पार्टिकल्स में क्योंकि दो मुस्बत प्रोटॉन हैं और Nucleus के अंदर प्रोटॉन्स होते हैं, तो जो ही ये न्यूक्लियर फोर्स की गिरफ्त से निकलता है तो इसे दूसरी सिमत धक्का मिलता है। लेकिन क्या एक अल्फा पार्टिकल किसी Nucleus के अंदर से निकल सकता है कि नहीं, ये उसकी एनर्जी लेवल के ऊपर मुनहसिर है। यहां आप देख सकते हैं कि अगर एनर्जी इतनी हो तो कुछ इम्कान बनता है कि वो इस रुकावट को सर करके दूसरी तरफ निकल जाए। इसको एक और तरह से भी समझा जा सकता है। ये एक अल्फा पार्टिकल है जो पोटेंशियल के दरमियान कैद है और बहुत सी ठोकरें आगे पीछे खाता जाता है, लेकिन बिल आखिर टनलिंग के जरिए से ये बाहर निकलने में कामयाब हो जाता है। एक आखिरी मिसाल ये Scanning Tunneling Microscope की है। ये कमाल की खुर्दबीन है जिससे आप छोटे एटम्स तक को भी देख सकते हैं। यहां पर एक सैंपल है, वो सैंपल किसी धात का हो सकता है। उस धात के ऊपर एटम्स हैं, एटम्स से इलेक्ट्रॉन्स कुछ फासले पर होते हैं। अब इसके नज़दीक एक नोकीला टंगस्टन का टिप रखा जाता है, इसको कोई वोल्टेज दी जाती है, चुनाचे इसके और सैंपल के दरमियान एक पोटेंशियल है। इसकी तफसील मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा। इस नोकीले टिप को इस तरफ अगर आप लेते हुए जाएं तो ये पूरा सैंपल देखता हुआ जाएगा और इसमें जो करंट गुजरेगा, जो कि बहुत ही मामूली करंट होगा, नैनो एम्पियर्स का होगा, इस करंट की शक्ल व सूरत वही होगी जो एटम्स की होगी उस सैंपल के ऊपर। इसका टनलिंग से यूं ताल्लुक बनता है कि सैंपल के अंदर और टिप के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं और ये पोटेंशियल है। इस पोटेंशियल के अंदर एक हद तक सैंपल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं, जबकि टिप के अंदर भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, मगर वो इस हद तक भरे हुए हैं। अब हमने इन दोनों में, मतलब ये कि इस सतह और इस सतह में फ़र्क पैदा किया है एक वोल्टेज लगाकर टिप और सैंपल के दरमियान। इसको बायस वोल्टेज कहते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन्स के लिए कोई जरिया होता, कोई रास्ता होता, तो वो यहां से यहां चले जाते, लेकिन बीच में तो खाली जगह है, खला है, और ये खला को पार नहीं कर सकते, यहां से यहां ये कूद नहीं सकते। लेकिन टनलिंग का कमाल ये है कि वो इस पोटेंशियल को फलांग सकते हैं और यहां से यहां कभी-कभार पहुंच जाते हैं। अब ये फासला जितना कम होगा, मतलब ये कि टिप और सैंपल के दरमियान फासला जितना कम होगा, तो इन्हें यहां से यहां जाने में ज़्यादा आसानी होगी। जो फार्मूला आपने देखा था रेक्टेंगुलर बैरियर के लिए, कुछ उस तरह की चीज़ यहां भी है। अलबत्ता यहां पर बैरियर की शक्ल व सूरत ज़रा ज़्यादा मुश्किल है, मगर इसको भी हम बाआसानी कंप्यूटर के ऊपर हल कर सकते हैं। गोया कि इधर से इधर तक जाने की कोई प्रोबेबिलिटी है और इसी की वजह से एक टनलिंग करंट पैदा होता है, जिसको फिर हम अपने एम्पलीफायर में पकड़कर उसकी मिकदार बढ़ाते हैं। ये किसी धात की सतह है, उसके ऊपर एक इजाफी एटम है। जब ये टिप इसके पास से गुजारा जाएगा और अगर आप करंट को एक मुस्तकिल कीमत पे रखना चाहते हैं तो टिप को ऊपर उठना पड़ेगा ताकि ये फासला बराबर रहे। तो जितना फासला यहां पर है सो यहां पर है।
लिहाजा जब ये टिप गुजरता हुआ जाएगा तो Tunneling Current यूं बढ़ेगा या घटेगा, या फिर अगर आप करंट को मुस्तकिल रखना चाहते हैं तो ये टिप ऊपर और नीचे होगा, जो ऐन उस सतह की ऊंच नीच के साथ साथ होगा। ये बहुत ही कमाल की चीज है, इससे आप एक एक एटम देख सकते हैं। उसकी एक मिसाल आपके सामने है। Tunneling Quantum Mechanics का लाजमी नतीजा है। मैंने आपके सामने सिर्फ दो मिसालें रखी, लेकिन Physics में इसकी अनगिनत और भी हैं।